मंगल को पराक्रम का कारक कहा गया है। जन्म कुंडली में पराक्रम का विचार अगर करना हो, क्रूरता का, लड़ाई झगड़े का, ऊर्जा का विचार करना हो, जातक के अंदर ऊर्जा कितनी होगी, तो इसके लिए हम मंगल को देखते हैं। और देवगुरु को तो आप सभी जानते हैं, हर सुख के लिए, धन के लिए, ऊंचाई के लिए, जीवन में नाम, सम्मान, संपदा सब के लिए देखते हैं। अब देखा जाए तो एक सामान्य परिस्थितियों में जिसके पास ज्ञान हो उसके पास बल नहीं होता, और जिसके पास बहुत ज्यादा बल हो उसके पास ज्ञान नहीं होता। हनुमान जी बस इसके अपवाद थे, हनुमान जी इसके अपवाद थे। ज्ञान भी था, बल भी था और नम्रता भी, क्योंकि नियम कहता है कि जिसके पास ज्ञान हो उसके पास बल नहीं होता, और जिसके पास बल हो उसके पास ज्ञान नहीं होता, और दोनों हो जाए तो नम्रता नहीं होती। हनुमान जी के पास ये सब है। तो देवगुरु बृहस्पति ज्ञान और मंगल पराक्रम, दोनों का संबंध बन जाए, दृष्टि संबंध बन जाए, युति बन जाए, और किसी भाव विशेष की आवश्यकता नहीं कहीं भी। शास्त्र कहता है जन्म कुंडली के किसी भी भाव में देवगुरु बृहस्पति और मंगल की युति हो और कहीं से भी एक शुभ ग्रह की दृष्टि पड़ जाए, यह योग किसी भाव में भी घटित हो जाए, यानी गुरु मंगल की युति और उस पर शुभ ग्रह की दृष्टि, जातक केवल धनवान नहीं, विद्वानों के द्वारा भी पूज्य होता है। पुनः नोट करिए, विद्वानों के द्वारा भी पूज्य होता है। धनवान राजा कहां पूजे जाते हैं? तो अपने राज्य में। विद्वान कहां पूजा जाता है? सर्वत्र। और विद्वानों के द्वारा भी जो पूजा जाता हो वो ये योग बनाता है, गुरु और मंगल की युति और उस पर किसी शुभ ग्रह की दृष्टि, सब कुछ मिल जाता है, कुछ भी बाकी नहीं रहता, सब कुछ प्राप्त हो जाता है। ये केवल इसी योग में होता है।